आज हम बात करेंगे एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम के बारे में जिसको हम कहते हैं acne scars. Hi, I am Doctor Saumya, consultant dermatologist at Skinlogics Clinic Noida. Acne scars क्या होते हैं? जब हमारे फेस पे एक्ने बहुत लंबे समय तक गांठ वाले एक्ने, लालपन वाले एक्ने रह जाते हैं तो इन केसेस में जब वो हील होते हैं तो गड्ढे फॉर्म हो जाते हैं। इन गड्ढों को हम Acne scars बोलते हैं। बहुत बार ऐसी स्कारिंग हम चिकन पॉक्स के केसेस में भी देखते हैं, बट वो और एक्ने स्कार के गड्ढे अलग-अलग होते हैं। एक्ने स्कार के गड्ढों में क्या होता है कि कोलेजन जो है वहाँ से लॉस हो जाती है, यानी कि इन्फ्लेमेशन की वजह से कोलेजन वहाँ से हट जाती है और गड्ढे बन जाते हैं। ये गड्ढे open pores से अलग होते हैं। यूजुअली बहुत कॉमनली इसको हम कंफ्यूज करते हैं। Open pores एक नॉर्मल टेंडेंसी है ऑयली स्किन की फॉर्म होना, लेकिन acne scars नॉर्मल नहीं है। इसके इलाज में हम कोलेजन बिल्ड करते हैं। कोलेजन बिल्ड करने के अलग-अलग तरीके होते हैं। सबसे पहला और कॉमनली यूज तरीका जिससे हम कोलेजन बिल्ड करते हैं उसको हम microneedling कहते हैं। With help of a dermapen हम सेरम इन्फ्यूज़ करते हैं और उसको मूव करते हैं आपके फेस पे, जिससे कोलेजन बिल्ड होती है। Second and more effective option is a laser treatment. Laser light की मदद से हम आपके स्किन के अंदर कोलेजन स्टिमुलेट करते हैं, जिससे गड्ढे भर जाते हैं। इन lasers को हम एब्लेटिव lasers कहते हैं, जिसमें हम i-pixel करते हैं या फिर CO2 laser करते हैं। इन दोनों लेज़र की मदद से जब हम कोलेजन बिल्ड करते हैं तो गड्ढे धीरे-धीरे भरते जाते हैं। इसके अलावा TCA Cross भी एक अच्छा ऑप्शन होता है, जिसमें हम TCA की स्पॉट एप्लीकेशन करते हैं एक्ने के गड्ढों पे। अब इतने सारे ट्रीटमेंट ऑप्शंस में हम कैसे डिसाइड करते हैं कि आपके लिए कौन सा बेस्ट होता है? That depends on the type of acne scar you have. तीन अलग-अलग तरह के एक्ने स्कार होते हैं, ice pick scar, box scar and rolling scar. अलग-अलग स्कार की इवैल्यूएशन करके हम डिसाइड करते हैं कि क्या हमें एक ही ट्रीटमेंट ऑप्शन की ज़रूरत है या फिर अगर कॉम्बिनेशन में स्कार्स है, यानी कि तीनों तरह के, के स्कार्स चेहरे पे प्रेजेंट है, तो हम कॉम्बिनेशन में ट्रीटमेंट करते हैं, जिसमें हम microneedling, lasers, TCA सारे कंबाइन करके करते हैं। इन ट्रीटमेंट्स में मल्टीपल सेशंस रिक्वायर्ड होते हैं, क्योंकि हर सेशन में थोड़ी कोलेजन बिल्ड होती है, फिर उसके ऊपर के सेशंस हम करते हैं। मिनिमम 4 टू 6 सेशंस लगते हैं, बट इस सेशंस के नंबर हम स्कार के एग्जामिनेशन के बाद डिसाइड करते हैं। Acne scars के रिगार्डिंग अगर आपको कोई क्वेरी है या ट्रीटमेंट ऑप्शंस के बारे में आप जानना चाहते हो तो please comment down below, and if you find this video informative please like, share and subscribe to our channel.